राम राम सा, आप सब लोग cutoff पूछ रहे हैं क्लर्क ग्रेड सेकंड, जो कि श्री कर्ण नरेंद्र एग्रीकल्चर यूनिवर्सिटी जोबनेर द्वारा एग्जाम कराई गई। 25 पोस्ट पर ये एग्जाम हुई थी। उस एग्जाम की संभावित cutoff क्या हो सकती है ये हम आपके साथ रिलीज कर रहे हैं। ये हम हमारे मन से नहीं बता रहे हैं, कुछ विद्यार्थियों के फीडबैक के बाद ही हम बता रहे हैं। आप सब लोगों से दरख्वास्त भी है कि जो नंबर आपको दिख रहे हैं हमारे यहाँ पर, इस पर अपने एक्सपेक्टेड मार्क्स भेजें ताकि हम और बेहतर तरीके से बातचीत करने में समर्थ हो पाएं। किसी भी भर्ती परीक्षा के अंदर अलग-अलग चरण होते हैं। जनरली राजस्थान के अंदर जूनियर असिस्टेंट या क्लर्क ग्रेड सेकंड की बात की जाए तो उसके अंदर दो चरण होते हैं। यहाँ पर टोटल तीन चरण है, यानी कि आपका सबसे पहले लिखित परीक्षा आयोजित कराई गई जिसमें एमसीक्यू प्रश्न पूछे गए। कुल 100 प्रश्न थे जिनका बारांक 300 अंक था, यानी एक प्रश्न के सही होने पर तीन अंक आपको दिए जा रहे थे और इसी गलत होने की स्थिति में एक अंक का आपका काटा जा रहा था। तो यहाँ पर आपके 300 अंक का जो पेपर हुआ, इस पेपर में जो क्वालिफाई होंगे उनको फिर आपके पास कहाँ बुलाया जाएगा, उसके बाद आपको बुलाया जाएगा आ, आपके टाइपिंग टेस्ट के लिए। टाइपिंग होने के बाद आपके एकेडमिक्स मार्क्स को जोड़कर एक फाइनल cutoff जारी होगी। इनका रेशियो है 50% तो आपका पेपर, 30% आपका जो रहेगा वो रहेगा टाइपिंग, और जो आपके पास तीसरा सेगमेंट है वो है आपका एकेडमिक करियर के मार्क्स। तो इन तीनों को मिलाकर आपकी cutoff बनेगी 50, 30 और 20% के हिसाब से। अब इसकी cutoff क्या हो सकती है इन सभी के बारे में बातचीत करते हैं। उनसे पहले थोड़ा सा एग्जाम स्कीम को देख लेते हैं। पेपर के 50%, टाइपिंग के 30%, एकेडमिक करियर के अंदर 20%। टोटल पोस्ट कितनी थी? 25 थी। ये आपसे कोई छुपा हुआ है नहीं, आपको पता ही है। इन 25 पोस्ट के ऊपर cutoff क्या रह सकती है? 100 क्वेश्चन थे, 300 मार्क्स का पेपर हुआ। मैं आपको cutoff बता रहा हूं ना बच्चों, वो टाइपिंग के लिए बता रहा हूं। पेपर का लेवल क्या था? इजी था, not moderate, it's very easy. Paper easy था, दो तीन जगह टाइपिंग मिस्टेक थी, हमने इसकी आंसर की भी लॉन्च की है। एक दो प्रश्नों के अंदर मानवीय त्रुटियों को छोड़ दिया जाए, किसी भी प्रकार की कोई समस्या नहीं है, आप आराम से आंसर की को मैच कर सकते हैं। जनरल के अंदर किसी भी विद्यार्थी के यदि मैं आपसे बातचीत करूं कि 80 क्वेश्चन प्लस सही है तो ही वो वहां पर जनरल के अंदर क्वालिफाई कर पाएगा। ओबीसी वालों के भी 80 प्लस क्वेश्चन सही होंगे, लगभग लगभग बराबर रहेगी, किसी भी कंडीशन में कम नहीं होगी। 76 प्लस किसी के क्वेश्चन सही है ईडब्ल्यूएस के अंदर तो उनको बुलाएंगे टाइपिंग के लिए। एससी के अंदर बात की जाए 70 प्लस सवाल वालों को बुलाएंगे, एसटी के अंदर भी 68 प्लस और ई एमबीसी की बात की जाए तो 72 प्लस क्वेश्चन वालों को बुलाएंगे। और यदि हम लोग एक्स सर्विसमैन की बात करें, एक्स सर्विसमैन की, एक्स सर्विसमैन के अंदर आप लोगों को याद रख लीजिएगा मात्र और मात्र किसी के 40 प्लस क्वेश्चन भी ठीक है, उन सभी को टाइपिंग के लिए वहां पर बुलाया जाएगा। ये मैं आपको जो cutoff बता रहा हूं वो आपके पास टाइपिंग के लिए cutoff बता रहा हूं, फाइनल cutoff नहीं है। ये टाइपिंग क्वालिफिकेशन के लिए आपकी cutoff है। टाइपिंग आपका होगा जिसमें हिंदी और अंग्रेजी टाइपिंग के साथ आपका एफिशिएंसी टेस्ट होगा। आप सभी लोगों को उसके लिए बहुत सारी शुभकामनाएं। ईश्वर करे आप अपनी मंजिल को प्राप्त करें और उस मंजिल को प्राप्त करने के लिए जो हमसे सहयोग हो पाएगा, किसी भी प्रकार की दुविधाएं हैं तो आप हमारे कॉन्टैक्ट नंबर पर व्हाट्सएप कर सकते हैं। और आप सभी को बहुत सारी शुभकामनाएं। धन्यवाद।